तो फ्रेंड्स आप सभी का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था। एक विद्यार्थी ने तो मुझे ये भी कमेंट किया कि सर आप केवल लड़कियों का बता रहे हो, लड़कों पे भी तो बताओ। तो दोस्तों इस वीडियो में, जैसा कि मैं पिछले वीडियो में बता चुका था, उस वीडियो में लास्ट में बताया था कि मैं बॉयज़ का अगला सेपरेट वीडियो बना दूंगा, तो शायद उन्होंने अंतिम वाला नहीं देखा, इसीलिए मुझे ये कमेंट किए। तो कोई बात नहीं दोस्तों, इस पर मैं वीडियो बना दे रहा हूँ, देखिए आपके सामने अभी लाया हूँ। जो कि जिनका भी कम नंबर आया और वो बॉयज़ लोग हैं, वो पैरामेडिकल में खास करके कैसे एडमिशन लेंगे, दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखो और इस सॉल्यूशन को आप लोग जान लो कि क्या मैं बताने वाला हूँ, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप 2021 की तैयारी करना चाहते हो तो आप हमारे चैनल के साथ प्रतिदिन शाम में 8 बजे तैयारी कर सकते हो। उसमें वीडियो हमारे क्लास पे प्रीमियर वीडियो लाई जाती है, उस वीडियो का लाभ उठा सकते हो। और प्रति सप्ताह में आपको एक दिन टेस्ट रखा जाएगा और उस टेस्ट को दे करके आप अपना बेहतरीन परफॉर्मेंस भी देख सकते हो। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों। शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो, पहली बार हो, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल कर लेना। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, सबसे पहले पैरामेडिकल में आप आप लोग जान लो कि जो बॉयज़ हैं, इसमें बॉयज़ लोग क्या क्या कर सकते हैं। तो खास करके N M G N M तो गर्ल्स लोग के लिए है दोस्तों, और जो बॉयज़ लोगों के लिए है ये यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ, यहाँ पे है। देखिए जो लोग ऑप्थेल्मिक असिस्टेंट के लिए जो ट्राई करना चाहते हैं, ठीक है, उनके लिए 8 कॉलेज हैं, ठीक है, 8 कॉलेज है दोस्तों। और टोटल सीट ऑप्थेल्मिक असिस्टेंट का 165 है। तो आपको समझ जाना है कि जो लोग ऑप्थेल्मिक क्या कहते हैं, ऑप्थेल्मिक, ठीक है, ऑप्थेल्मिक असिस्टेंट को बनना चाहते हैं, इसका कोर्स करना चाहते हैं, तो आठों कॉलेज में आपको अप्लाई कर देना है दोस्तों, ठीक है। ये ट्रिक है दोस्तों, आप लोग ट्राई कर सकते हो। जिनका कम नंबर है आठों कॉलेजों में कर देना है। आपको बता दूं काउंसलिंग कितने टाइप में होता है, तो फर्स्ट काउंसलिंग अभी होगा जिसमें आपको हाई नंबर रहेगा, ठीक है। सेकंड काउंसलिंग में आपको थोड़ा सा उससे कम नंबर आ जाएगा, लो हो जाएगा, और थर्ड काउंसलिंग में उससे भी लो नंबर पे चुनाया जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो आशा करता हूँ आप लोग समझ रहे होंगे मेरी बातों को। तो आपको आठों कॉलेज में भर देना है, फर्स्ट काउंसलिंग में भी भरना है, सेकेंड काउंसलिंग में भी भरना है और थर्ड काउंसलिंग में भी भरना है। तो आपका पक्का 100% है कि आ जाएगा। अब देखिए जो लेबोरेटरी लेबोरेटरी टेक्नीशियन बनना चाहते हैं उनके लिए 9 कॉलेज है, और जबकि सीट कितनी है तो 235 सीट है दोस्तों। तो बिहार के अंतर्गत कितनी सीटें हैं तो 235 सीटें हैं। तो आपको 9 कॉलेज को अप्लाई कर देना है जिनका कम नंबर है, तो 100% है कि आपका किसी न किसी कॉलेज में आपका हो जाएगा। तो आशा करता हूँ कि आप लोग अप्लाई करोगे, करना नौ नौ कॉलेज में कर देना। इससे क्या होगा कि आपका जो कोई ना तो कोई कॉलेज उठा लेगा फर्स्ट काउंसलिंग में या तो सेकंड काउंसलिंग, सेकंड काउंसलिंग तक में आपको उठा लेगा दोस्तों, अगर 170-80 के बीच में है तो।
अब अगर बात करते हैं अब एक्सरे टेक्नीशियन जो बनना चाहते हैं उनके लिए कितने कॉलेज है, तो यहाँ पे देखिए मैंने लिखा है आठ कॉलेज हैं, ठीक है, आठ कॉलेज है और आठों में आपको अप्लाई करना है। फर्स्ट तक, सेकंड काउंसलिंग में भी और थर्ड काउंसलिंग, तीनों काउंसलिंग में आपको भरना है इस कॉलेज को, ठीक है, आठों कॉलेज को। और सीट कितनी है दोस्तों देख लो, यहाँ पे 145 सीट है। किसके लिए? एक्सरे टेक्नीशियन के लिए। मैं पूरा को, कोर्स वाइज सीट को लेकर के आया इस वीडियो में, तो आप लोग वीडियो को पूरा एंड तक देखो। कितने प्रकार के पैरामेडिकल में बॉयज़ के लिए सीट है इस वीडियो में पूरा आपको समझ में आएगा। अब देखिए जो लोग ओटी असिस्टेंट, हाँ जी ओटी असिस्टेंट बॉयज़ भी करते हैं और गर्ल्स भी करती हैं, ठीक है। तो ओटी असिस्टेंट के लिए यानी ऑपरेशन थिएटर असिस्टेंट के लिए कितनी सीटें हैं? सीटें तो 145 है, ठीक है, सेम टू सेम है, जितना एक्सरे का है उतना ही ओटी का है। और कॉलेज कितने दोस्तों? आठ कॉलेज है और आपको अप्लाई आठों में करना है अगर आपका कम नंबर है तो, ठीक है, आठों में ही अप्लाई करिएगा दोस्तों इससे। और यह ध्यान रखना है कि आपको तीनों काउंसलिंग में अप्लाई करना है। अगर फर्स्ट में नहीं होता है तो सेकंड में आप लोगों को चांस मिलेगा, ज़रूर आप लोग अप्लाई करना और आपका लक साथ दिया तो हंड्रेड परसेंट हो जाएगा दोस्तों। अब यहाँ पे देखिए आपको अगला जो कोर्स आता है पैरामेडिकल के अंतर्गत डिप्लोमा इन फार्मेसी, जिसको हम लोग डी फार्मेसी कहते हैं, ठीक है, डी फार्मेसी कहते हैं। आप लोग आप लोगों के लिए ये डी फार्मेसी करने के लिए एक कॉलेज है, ठीक है, एक कॉलेज है जो कि पटना में है, फार्मेसी इंस्टीट्यूट पटना, जिसमें सीटों की संख्या कितनी है दोस्तों, यहाँ पे देखो मैंने लिखा साठ सीट है। जो लोग डी फार्मेसी करना चाहते हैं उनके लिए फार्मेसी इंस्टीट्यूट बहुत ही बेस्ट है और एक ही कॉलेज है सरकारी में, गवर्नमेंट में। अब जो देखिए सेंटिनरी इंस्पेक्टर बनना चाहते हैं उनके लिए भी एक कॉलेज है जिसमें सीटों की संख्या चालीस है और कॉलेज का नाम क्या है, पी एच आई पटना, ठीक है, ये भी पटना में ही है दोस्तों, जो कि गवर्नमेंट है। अब जो अगला पैरामेडिकल के अंदर आ, आता है डेंटल हाइजीनिस्ट, ठीक है, ये भी पैरामेडिकल के अंतर्गत ही आता है दोस्तों, डेंटल हाइजीनिस्ट। इसके लिए भी एक कॉलेज है जिसका नाम है पटना डेंटल कॉलेज, जिसमें सीटों की संख्या दस है, तो आपको भी वही करना है। इस सभी में बहुत ही कम चांस है दोस्तों जिनका रैंक कम है, ठीक है। और डेंटल मैकेनिक्स, ठीक है, डेंटल मैकेनिक्स के लिए भी दस सीट है और वही कॉलेज दोस्तों पटना डेंटल कॉलेज, एक ही कॉलेज है पट डेंटल मैकेनिक्स का भी, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। यही थे जो कि बॉयज़ लोगों के लिए भी था। आपको पूरे कॉलेजेस में अप्लाई करना है, जितना कॉलेज मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ। आप लोग ऑप्थेल्मिक असिस्टेंट के लिए भी अप्लाई करना, दो तीन कोर्सेज डाल देना दोस्तों, तो आपको क्या होगा, किसी न किसी कोर्स में हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको और भी कुछ दिक्कत है तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, उसका उत्तर देने का प्रयास हम लोग ज़रूर करेंगे। तो जय हिंद, जय भारत।